हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं। अगर शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC, JBT commission, SI conductor, JYT post code नौ सौ पैंसठ और वेरियस एग्ज़ाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया कि वे काल जब मानव ताम्र और पाषाण दोनों औजारों का प्रयोग करता था उस युग को क्या कहा जाता था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The period when man used both stones and copper tools is known as. तो क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, ताम्र पाषाण काल कहते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जब वे काल जब मानव ताम्र और पाषाण दोनों औजारों का प्रयोग करता था उसे ताम्र पाषाण काल कहा जाता था। आपको पता होगा ताम्र ताम्र पाषाण काल में पत्थर और तांबे के औजार प्रयोग किए जाते थे। सिंधु घाटी सभ्यता ताम्र पाषाण काल ताम्र पाषाण काल की थी, ये भी आपने याद रखना है। इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं नवपाषाण काल के बारे में। आपको पता होगा नवपाषाण काल जो है, नवपाषाण काल में सात हज़ार वर्ष से एक हज़ार वर्ष तक था इसका जो काल था, और भारत में ये काल चार हज़ार से एक हज़ार वर्ष तक था। इस युग में पहिए का आविष्कार हुआ और कृषि शुरू हुई थी। किस काल में? ये हुई थी आपकी नवपाषाण काल में, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ताम्रपाषाण काल में मानव ताम्र और पाषाण दोनों औजारों का प्रयोग करता था, both stones and copper tools use करता था मनुष्य। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में बोला गया है कि ऋग्वेद के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which was the most important divinity of Rigveda. तो ऋग्वेदा के जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता थे वो कौन थे। क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, अग्नि जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वैसे आपको पता होगा ऋग्वेद का जो सबसे महत्वपूर्ण देवता जो थे वो इंद्र थे, ये भी आपने याद रखना। इंद्र जो था, इंद्र जो था वो महत्वपूर्ण देवता था ऋग्वेद का, जिसे ऋग्वेद में पुरंदर भी कहा गया है। क्या कहा गया है? ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर कहा गया है। आपको पता होगा अगर इंद्र के बाद अग्नि और वरुण का स्थान था, ये भी आपने याद रखना है। इंद्र के बाद जो महत्वपूर्ण देवता थे वो अग्नि थे, तो इसी कारण हमने इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो अग्नि होगा, क्योंकि ऑप्शन में इंद्र नहीं है, क्योंकि इंद्र के बाद जो महत्वपूर्ण देवता था ऋग्वेद का वो अग्नि था और अग्नि के बाद वरुण था।
ऋग्वेद में आपको पता होगा उषा, अदिति, सूर्य जैसी देवियों का भी उल्लेख है, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऋग्वेद के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता जो थे वो अग्नि थे। आपको पता होगा ऋग्वेद की अनेक बातें जो हैं वो अवेस्ता में मिलती हैं। कहाँ मिलती हैं? अवेस्ता में मिलती है, जो ईरानी भाषा का प्राचीनतम ग्रंथ है। ये भी आपने याद रखना है। सत्यमेव जयते जो वो है, सत्यमेव जयते जो है मुंडकोपनिषद से तथा असदो मा सद्गम्य जो है वो ऋग्वेद से लिया गया है। गाय को अघन्य यानी कि ना मारने योग्य माना जाता था ऋग्वैदिक काल में, ये आपने याद रखना है। गाय को अगन्य यानी कि ना मारने योग्य माना जाता था। ऋग्वैदिक आर्य शाकाहारी तथा मांसाहारी भोजन करते थे। सोम जो थे वो आ, सोम आर्यों का मुख्य पेय था, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऋग्वेद के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता जो थे वो अग्नि थे। और इंद्र को ऋग्वेद में पुरंदर कहा गया है, ये आपने नोट डाउन कर, नोट डाउन कर लेना है। इंद्र को क्या कहा गया है ऋग्वेद में? पुरंदर कहा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है कि चीन में बौद्ध धर्मों के प्रारंभ का श्रेय पारंपरिक रूप से किसे दिया जाता है? The introduction of Buddhism into China is traditionally attributed to. तो चीन में बौद्ध धर्म के प्रारंभ का जो श्रेय है वो किसे दिया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, कश्यप मतंग जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कश्यप मतंग को चीन में बौद्ध धर्म के प्रारंभ का श्रेय पारंपरिक रूप से दिया जाता है। बात करते हैं बौद्ध धर्म के बारे में, तो आपको पता होगा बौद्ध धर्म महात्मा बुद्ध जी का जो जन्म हुआ था वो पाँच सौ तिरसठ बीसी लुम्बिनी में हुआ था। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ बीसी लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। उन्हें ज्ञान की प्राप्ति जो हुई थी वो उरुबेला उरुबेला गया बिहार में हुई थी पैंतीस वर्ष की आयु में। और प्रथम उपदेश जो दिया था महात्मा बुद्ध जी ने वो सारनाथ you, UP में दिया था। मृत्यु उनकी चार सौ तिरसठ बीसी कुशीनगर यूपी में हुई थी। पत्नी जो थी वो पत्नी का नाम जो था वो उनकी पत्नी का नाम यशोधरा था, ये भी आपने याद रखना है। पत्नी का नाम यशोधरा था और उनके पुत्र का जो नाम था वो राहुल था, पिता शुद्धोधन थे। और आपको पता होगा बौद्ध ग्रंथों में त्रिपिटक जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है, ये भी आपने याद रखना है। त्रिपिटक, विनय पिटक, सुत पिटक और अभिधम्म पिटक। सुत पिटक में जो है, सुत पिटक में बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का उल्लेख है। विनय पिटक में बौद्ध संघ के नियमों की व्याख्या की गई है। अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन पर प्रकाश डाला गया है, ये भी आपने याद रखना है। बौद्ध धर्म के जो त्रिरत्न है वो कौन कौन से हैं? वो बुद्ध, धम्म और संघ है, ये आपने याद रखना है। और बौद्ध संगतियों से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जो प्रथम बौद्ध संगति थी वो चार कब हुई थी? प्रथम बौद्ध संगति जो थी वो चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व हुई थी। कहाँ हुई थी? स्थलीय सप्तऋणी गुफा राजगृह में हुई थी। अजात शत्रु इसके शासक थे और संगति के जो अध्यक्ष थे वो महाकश्यप थे। ये भी आपने महाकश्यप जो थे वो संगति के अध्यक्ष थे। द्वितीय बौद्ध संगति जो थी वो चुलबग वैशाली बिहार में हुई थी। कालाशोक के शासक थे और साब साबक मीर जो थे वो संगति के अध्यक्ष थे। तीसरी जो बौद्ध संगति हुई थी वो कहाँ हुई थी? वो दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र में हुई थी। अशोक शासक था और मोगलीपुत्र तिस जो थे वो संगति के अध्यक्ष थे। चौथी जो बौद्ध संगति थी वो बत्तीसवीं कुंडलवन में हुई थी, शासक कनिष्क थे और वसुमित्र जो थे वो संगति के अध्यक्ष थे। चौथी बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म जो था वो हीनयान और हीनयान और महायान धर्मों में विभक्त हो गया था। हीनयान का मतलब पुराना और महायान का मतलब नए धर्मों में विभक्त हो गया था चौथी बौद्ध संगति के बाद बौद्ध धर्म। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चीन में बौद्ध धर्म के प्रारंभ का श्रेय जो है वो पारंपरिक रूप से कश्यप मतंग को दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में बोला गया है कि मौर्य काल के दौरान सर्वाधिक प्रयुक्त सिक्का था। The most commonly used coin during the Maurya period was. तो मौर्य काल के दौरान सर्वाधिक प्रयुक्त सिक्का जो था वो कौन सा था? क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, कर्षपना जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कर्षपना जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। मौर्य काल के दौरान सर्वाधिक प्रयुक्त सिक्का जो था वो वो था कर्षपना। बात करते हैं मौर्य काल के साम्राज्य के बारे में। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से अंतिम नंद नंदवंशीय शासक धनानंद को पराजित कर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। ये आपने याद रखना है। मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना थी वो चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो मौर्य काल के दौरान जो सर्वाधिक प्रयुक्त सिक्का था वो कर्षपना था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे चलते हैं। अशोक के प्रशासन में राजुक देखभाल करते थे। In Ashoka administration Raju Rajukas looked after. तो अशोक के प्रशासन में राजुक देखभाल करते थे। क्वेश्चन नंबर पाँच का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, न्याय प्रशासन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा अशोक अशोक का जो अशोक ने दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में ही सिंहासन प्राप्त कर लिया था, परंतु चार साल तक गृह युद्ध में रहने के कारण अशोक का वास्तविक राज्याभिषेक जो था वो दो सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष अर्थात दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था और उसे जीत लिया था। कलिंग युद्ध में व्यापक नरसंहार ने अशोक को विचलित कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप उसने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। और आपको पता होगा अशोक ने सांची स्तूप का निर्माण भी अशोक ने ही करवाया है, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। और बौद्ध धर्म अपनाने के बाद उसने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। उसने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था और उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु ने अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी। किसने दी थी? उपगुप्त। ये आपने नोट डाउन कर लेना है। क्वेश्चन में पूछ सकते हैं आपको कि किस बौद्ध भिक्षु ने अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी, तो उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु ने अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी। तो ऑप्शन नंबर डी डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। दुर्रानी वंश की जो स्थापना थी वो किसने की थी? The Durrani dynasty was founded by. तो दुर्रानी वंश की जो स्थापना थी वो किसने की थी? क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, अहमद शाह अब्दाली जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं। सूफीवाद की सुहरावर्दी पद्धति भारत के किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थी? In which region of India was the Suhrawardi order of Sufism popular. तो सूफीवाद की सुहरावर्दी पद्धति पद्धति जो थी वो भारत के किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थी? क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, पंजाब और सिंध जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि विजयनगर की वित्तीय प्रणाली का विशिष्ट लक्षण था, the special feature of the financial system of Vijayanagar was. तो विजयनगर की वित्तीय प्रणाली का जो विशिष्ट लक्षण था वो क्या था? क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, बंदरगाहों से राजस्व जो है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है रिवेन्यू फ्रॉम सी पोर्ट। आपको पता होगा विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना थी वो तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, कब? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना थी वो हरिहर और बुक्का ने तीन तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में की थी। विजयनगर साम्राज्य की जो राजधानी थी वो हम्पी थी। विजयनगर साम्राज्य के खंडहर जो है वो तुंगभद्रा नदी पर स्थित है। इसकी राजभाषा जो थी वो तेलुगु थी, ये भी आपने याद रखना है। इटली का जो यात्री निकोलो कोंटी जो था वो विजयनगर की यात्रा पर देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था, ये आपने याद रखना है। क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि निकोलो कोंटी कहाँ का, किस देश का यात्री था, तो वो इटली का था। वो विजयनगर की यात्रा जो थी तब उस टाइम देवराय प्रथम जो देवरा देवराय प्रथम के शासनकाल में वो विजयनगर में आया था। निकोलो कोंटी जो था वो इटली का यात्री। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में बोला गया है कि कौन सा मुगल शासक पढ़ने और लिखने की कला से अनभिज्ञ था? Which Mughal ruler was ignorant of the art of reading and writing. तो कौन सा मुगल शासक जो था वो पढ़ने और लिखने की कला से अनभिज्ञ था? क्वेश्चन नंबर नाइन का नाइन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, अकबर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब बात करते हैं अकबर के बारे में। अकबर का जो जन्म था वो पंद्रह सौ बतालीस ईस्वी में अमरकोट में हुआ था। अकबर का जो राज्याभिषेक था वो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में कालानौर में हुआ। सिंहासन पर बैठते ही अकबर ने बैरम खान की सहायता से पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी पानीपत के दूसरे युद्ध में हेमू विक्रमादित्य को पराजित किया था। ये भी आपने याद रखना है। पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी के प्रसिद्ध युद्ध में अकबर के सेनापति राजा मानसिंह ने मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप को पराजित किया था। ये भी आपने याद रखना है। अकबर की माँ का जो नाम था वो क्या था? वो हमीदा बानो बेगम था। दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम और अंतिम हिंदू शासक जो था वो बीरबल था। बीरबल के बचपन का नाम महेश दास था। अकबर के दरबार का जो प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन था। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध चित्रकार अब्दुल समद था और दसवंत और बसावन अकबर के दरबार के चित्रकार थे। ये भी आपने याद रखना है। अकबर की शासन प्रणाली की मुख्य विशेषता जो थी वो मनसबदारी प्रथा थी। अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर सोलह सौ पाँच को हुई। इसे आगरा के निकट सिकंदरा में दफनाया गया। ये भी आपने याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं। इसमें बोला गया है कि मराठा प्रमुख मराठा प्रमुख संभाजी को किसके शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी? The Maratha chief Sambhaji was executed during the reign of. तो मराठा प्रमुख संभाजी को किसके शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी? क्वेश्चन नंबर दस का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, औरंगजेब जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और औरंगजेब के शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी को फांसी दी गई थी। आपको पता होगा मराठा साम्राज्य जो था, शिवाजी का जो जन्म था वो सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में पूना के निकट शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। उनके पिताजी का नाम शाहजी भोंसले और भोंसले और माता का नाम जीजाबाई था। ये भी आपने याद रखना है। शिवाजी ने पद सोलह सौ छप्पन में ईस्वी में रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था। और संभाजी जो थे, संभाजी शिवाजी की मृत्यु के बाद उनके दो पुत्रों संभाजी और राजा राम के मध्य उत्तराधिकार का विवाद खड़ा हो गया। संभाजी 20 जुलाई 1680 को सिंहासन पर बैठा था। ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। संभाजी को औरंगजेब के शासन के काल के दौरान फांसी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में बोलेगा गांधार शैली की मूर्तियों पर इनका प्रतिबिंब होता है। Sculptures of the Gandhara school reflect the influence of the. तो गांधार शैली की मूर्तियों पर इनका प्रभाव प्रतिबिंबित होता है, किसका होता है? क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, यूनानी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह पे चलते हैं। दिल्ली में जामा मस्जिद का जो निर्माण था वो किसने करवाया था? Jama Masjid in Delhi was built by. तो दिल्ली में जामा मस्जिद का जो निर्माण था वो किसने करवाया था? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, शाहजहाँ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था। आपको पता होगा शाहजहाँ का जो बचपन का नाम था वो खुर्रम था। मयूर सिंहासन का जो निर्माण था वो भी शाहजहाँ ने ही करवाया था, ये भी आपने याद रखना है। और ताजमहल के जो वास्तुविद जो थे वो उस्ताद ईशा खान थे। इसके अलावा शाहजहाँ ने आगरा में मोती मस्जिद, ये आपने याद रखना है, आगरा में जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण जो था वो भी शाहजहाँ ने करवाया था। दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण भी शाहजहाँ ने करवाया। दिल्ली के लाल किले में जो स्थित मोती मस्जिद है उसका निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। ये आपने नोट डाउन कर लेना है। जो आगरा में जो मोती मस्जिद है, आगरा में जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था, जबकि दिल्ली के लाल किले में जो स्थित मोती मस्जिद है उसका निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। आपको पता होगा सोलह सौ अठावन में सिक्सटीन फिफ्टी एट में औरंगजेब ने शाहजहाँ को गिरफ्तार कर आगरा किले में कैद कर लिया था। इसी स्थान पर सोलह सौ छियासठ ईस्वी में शाहजहाँ की मृत्यु हो गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बोला गया है कि अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में प्रसिद्ध कवि कौन था? The famous poet in the court of the Alauddin Khilji was. तो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में जो प्रसिद्ध कवि था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, अमीर खुसरो जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अमीर खुसरो जो था वो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में प्रसिद्ध कवि था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। तो अलाउद्दीन दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने दक्षिण भारत के जिसने दक्षिण भारत में विजय पता विजय पताका फहराई थी। ये भी आपने याद रखना है। अलाउद्दीन खिलजी अलाउद्दीन के दक्षिण भारतीय अभियान का नेतृत्व जो था वो उस, उसके सेनापति मलिक मलिक काफूर ने किया था। और हजार दिनारी मलिक काफूर को अलाउद्दीन खिल अलाउद्दीन ने गुजरात से हजार दिनार में खरीदा था। ये भी आपने याद रखना है। अपनी राजधानी सीरी को बनाया था, ये भी आपने याद रखना है। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। और अलाउद्दीन खिलजी ने अलाउद्दीन खिलजी को द्वितीय सिकंदर भी कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है। अमीर खुसरो आपको पता होगा अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में प्रसिद्ध कवि था। अल्लाह अमीर खुसरो ने सितार का आविष्कार किया और वह वीणा को संशोधित किया, उसे तोता ए हिंद कहा जाता है। अमीर खुसरो को तोता ए हिंद कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। भारत की यात्रा करने वाला प्रथम प्रथम विद्वान निम्न में से कौन था? Who among the following scholars was the first to visit India. तो भारत की यात्रा करने वाला प्रथम विद्वान जो था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, फाह्यान जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये चीनी यात्री था, ये भारत की यात्रा करने वाला प्रथम विद्वान था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में बोला गया है कि पुष्यभूति वंश की जो स्थापना थी, पुष्य पुष्यभूति वंश का शासन यहाँ पर था, पुष्यभूति डायनेस्टी रूल्ड ओवर। तो पुष्यभूति वंश का शासन कहाँ पर था? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, थानेश्वर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बात करते हैं पुष्यभूति वंश की जो स्थापना थी वो हर्षवर्धन ने की थी। इसकी राजधानी थानेश्वर था जिसे हर्षवर्धन ने कन्नौज स्थानांतरित किया था। और हर्षवर्धन के नाटक जो थे वो नाग नागानंद, रत्नावली, प्रियदर्शिका जो थी वो हर्षवर्धन की नाटक थे। हर्ष के दरबारी बाणभट्ट ने हर्षचरित और कादम्बरी की रचना की। चीनी यात्री हेनसांग जो था, चीनी यात्री हेनसांग जो था सी यू की के रचयिता ने हर्ष के शासनकाल में भारत की यात्री यात्रा की थी। हेनसांग जो था ये भी आपने याद रखना है। राजधानी जो थी पुष्यभूति वंश की वो थानेश्वर थी जिसे हर्षवर्धन ने कन्नौज स्थानांतरित की थी। क्वेश्चन नंबर सोलह पे चलते हैं। भारत में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? Which was the first newspaper published in India. तो भारत में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र जो था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर सोलह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, बंगाल गजट जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह पे चलते हैं। सर चार्ल्स वुड अठारह सौ चौवन का डिस्पैच प्राथमिक रूप से संबंधित था। Sir Charles Wood dispatch of 1854 dealt primarily with, तो ये किसके साथ संबंधित था? क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, शैक्षणिक सुधार जो है, एजुकेशनल रिफॉर्म्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठारह पे चलते हैं। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो था वो कौन था? The first governor general of India was. तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर अठारह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था वो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, ये आपने याद रखना है। बात करते हैं लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने थे। कब बने थे? 1833 में। कब? 1833 ईस्वी में बने थे। उन्होंने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा का अंत किया था। बेंटिक ने कर्नल स्लीमन तथा स्थानीय रियासतों की मदद से ठगी प्रथा समाप्त की। उसके समय में मैकोले की सिफारिशों के बाद अंग्रेजों की अंग्रेज अंग्रेजी की अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम स्वीकार कर लिया गया था। कब? 1835 ईस्वी में। ये भी आपने याद रखना है। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे वो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। उसके बाद बात करते हैं स्वतंत्र भारत के जो प्रथम गवर्नर जनरल थे वो कौन थे, ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो आपको पता होगा भारत के अंतिम तथा स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल जो थे, ये भी आपने याद रखना है। भारत के अंतिम तथा स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल जनरल जो थे वो श्री राजगोपालाचारी थे, ये भी आपने याद रखना है। श्री राजगोपालाचारी जो थे वो भारत के अंतिम तथा स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे, ये भी आपने याद रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और स्वतंत्र भारत के जो पहले गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड माउंट बेंटन बने थे, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो था वो लॉर्ड विलियम बेंटिक था, 1833 में बना थे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे चलते हैं। महात्मा गांधी के विचार अत्यधिक प्रभावित थे। Mahatma Gandhi thoughts were greatly influenced by, तो महात्मा गांधी के जो विचार थे वो अत्यधिक प्रभावित किससे थे? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, भगवत गीता जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो को ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में बोला गया है कि क्रिप्स मिशन जो था, क्रिप्स मिशन किसके शासन के दौरान भारत आया था? The Cripps Mission visited India during the regime of, तो क्रिप्स मिशन आपको पता होगा ये लॉर्ड लॉर्ड लिनलिथगो के शासन के दौरान भारत आया था। आया कब था? उन्नीस सौ बतालीस में ये भारत आया था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्रिप्स मिशन जो था ब्रिटेन ने भारत का युद्ध में सक्रिय सहयोग पाने के लिए युद्धकालीन मंत्रिमंडल के एक सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स को घोषणा के मसौदे के साथ भारत भेजा था। क्रिप्स मिशन की जो प्रमुख सिफारिशें थी, सिफारिशें क्या थी? युद्ध के बाद एक ऐसे भारतीय संघ के निर्माण का प्रयत्न किया जाए जिसे पूर्ण उपनिवेश का दर्जा प्राप्त हो। युद्ध के पश्चात प्रांतीय व्यवस्थापिकाओं के निचले सदनों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एक संविधान निर्मात्री परिषद का गठन किया जाएगा जो देश के लिए संविधान का निर्माण करेगी। और क्या थी, गांधी जी ने क्रिप्स मिशन के बारे में कहा कि ये एक आगे की तारीख का चेक, पोस्ट डेटेड चेक था, जिसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जिसका बैंक नष्ट होने वाला वाक्य जोड़ दिया। ये आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बतालीस में आया था, किसके शासन के दौरान भारत आया था? लॉर्ड लिथगो के शासनकाल में आया था। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग 150 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।